हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत एक बार फिर आपके ही अपने लोकप्रिय चैनल TRNEWS में। जी हाँ दोस्तों, हरियाणा में ब्लैक फंगस का खतरा बढ़ा हुआ है। जी हाँ, हम आपको बता दें कि ब्लैक फंगस क्या है, हम आपको इस वीडियो में विस्तार से बताएंगे। अगर आप हरियाणा के किसी भी ज़िले से यह वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ TRNEWS को आप सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए दोस्तों, लिए चलते हैं आपको वीडियो में। जी हाँ दोस्तों, डॉक्टर जगदीप सिंह ने कहा है व्हाइट फंगस भी ब्लैक फंगस की तरह कमज़ोर इम्यूनिटी वालों को ज़्यादा होती है। दोस्तों हम आपको बता दें, कोरोना के बाद अब ब्लैक फंगस ने सरकार के होश उड़ा रखे हैं, जिसे हरियाणा सरकार ने सबसे पहले आपदा के तहत महामारी में शामिल किया है। ब्लैक फंगस आखिर क्या है, इसके क्या लक्षण हैं, हम आपको इस वीडियो में एक एक करके बताएंगे। यह किन्हें और किन कारणों से होती है और इससे आखिर बचा कैसे जाए, इन सब जानकारियों के लिए आज पंजाब केसरी ने हरियाणा सरकार द्वारा नोडल अधिकारी नियुक्त प्रमुख चिकित्सक डॉक्टर जगदीप सिंह से खास मुलाकात की, जिन्होंने हरियाणा सरकार ने डीजी ऑफिस में कई चीज़ों की मॉनिटरिंग की जिम्मेदारी सौंपी है। हम आपको बता दें दोस्तों, जगदीश सिंह ने बताया है कि ब्लैक फंगस एक तरह की उली है जो इन्वायरमेंट में मौजूद होती है। यह पहले भी होती थी, ख़ास तौर पर नमी वाले एरिया में इसके पनपने के चांस ज़्यादा होते हैं, लेकिन पहले इसके नंबर ऑफ़ केसेस ज़्यादा नहीं होते थे। ख़ास तौर पर जो शुगर के मरीज़ हैं और कोविड के कारण उन्हें स्टेरॉयड दिया जा रहा है, वह चाहे ठीक भी हो चुके हैं, उन्होंने यह होने के चांस ज़्यादा रहते हैं। जी हाँ दोस्तों, यह जीव जंतु और घास फूस की तरह नेचुरल है। हरियाणा सरकार ने सबसे पहले इसे एपिडेमिक एक्ट के अंदर नोटिफाइबल डिसीज़ घोषित किया है। हरियाणा में कोई भी अस्पताल इस प्रकार के मरीज़ को दाखिल करता है तो उसे लोकल अथॉरिटीज़ सिविल सर्जन को सूचित करना ज़रूरी है। जी जगदीप सिंह ने बताया है कि गांवों में बैठे बहुत से डॉक्टरों ने स्टेरॉइड को ही कोविड का एकमात्र इलाज मान लिया है और ज़्यादा मात्रा में देने लगे, या कुछ लोगों ने अपने आप ही यह लेना शुरू कर दिया था, या फिर डिस्चार्ज होने के बाद जो लंबे समय तक स्टेरॉइड लेना होता है और धीरे-धीरे कम करते हो बंद करना होता है, पर लोग इसे खाते रहते हैं, इसलिए यह बीमारी ज़्यादा पनपी है। इसीलिए कोई भी मरीज़ बिना डॉक्टरी सलाह के स्टेरॉइड का इस्तेमाल ना करें। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इसको इस्तेमाल करते हैं तो आपको फंगस की ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। दूसरा, शुगर पेशेंट अपने शुगर को कंट्रोल में रखें। इसके साथ साथ ही नॉर्मल स्वास्थ्य लोग डस्टी इन्वायरमेंट में जहां कंस्ट्रक्शन साइट है, कोई फैक्ट्री है, धूल मिट्टी ज़्यादा है, वहां मास्क पहनकर पूरी बाजू वाली शर्ट और पैंट के साथ साथ दोनों हाथों में ग्लव्स और जूते पहनकर जाएं। इससे फंगस के शरीर में जाने के चांस कम हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, डॉक्टर जगदीप सिंह ने बताया है कि ब्लैक फंगस का आंखों पर प्रभाव थोड़ी लेट स्टेज में आता है। इससे पहले नाक के अंदर या उसके आसपास मौजूद साइनोसिस में इसका अटैक होता है। इसे इग्नोर करने की स्थिति में यह आंखों की तरफ चला जाता है। आंखों के आसपास सूजन आना, आंख का लाल हो जाना, वहीं फिर नज़र का कमज़ोर होना इसके लक्षण हैं। आंख बाहर भी आने लगती है और जब वह आंखों की नसों में चला जाता है तो रोशनी जाने का भी खतरा होता है। जी हाँ दोस्तों, यह ब्लैक फंगस बहुत ही खतरनाक बीमारी है। उन्होंने बताया कि ये बीमारी खतरनाक इसलिए भी है क्योंकि इसका ट्रीटमेंट सरल नहीं है। इस, इसमें मुंह के सर्जन, न्यूरो सर्जन, मेड, मेडिसिन के डॉक्टर, लंग्स के डॉक्टर, ईएनटी के डॉक्टर, आंखों के डॉक्टर सभी का इन्वॉल्वमेंट होकर इलाज चलता है। इसकी दवाई एम्फोटेरिसिन बी जो लंबी चलती है और गुर्दों पर इफेक्ट करती है। इसके लिए जो कोविड के मरीज़ ठीक हो चुके हैं, शुगर भी है, स्टेरॉइड भी चला हुआ है और ऑक्सीजन भी लगी थी, उन अगर उन्हें जुकाम होता है, नाक बंद होता है या नाक से खून आता है या आंख में सूजन आती है और लगता है कि दिखना कम हो गया है तो देरी मत करें, ना ही किसी आम डॉक्टर को दिखाएं, स्पेशली डॉक्टर के पास जाएं और समय पर रहते इलाज शुरू हो जाए, सर्जरी भी टाइम पर हो। इसमें इन इन्वेस्टिगेशन भी कई तरह की होती है। अगर ट्रीटमेंट अगर समय पर हो तो शत प्रतिशत इसका सफल इलाज है। इस मौके पर डॉक्टर जगदीश सिंह ने बताया कि व्हाइट फंगस भी ब्लैक फंगस की तरह कमज़ोर इम्यूनिटी वालों को ज़्यादा होती है, परंतु व्हाइट फंगस इतनी गंभीर बीमारी नहीं है, वह एक नॉर्मल बीमारी है और इसका इलाज भी थोड़ा आसान है। जी हाँ दोस्तों, यह वीडियो बस इतना ही। अब मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।